क्यों दिपिका ने किया सबा को इंबारेस। लाइव आकर दिपिका ने सबा के लिए क्या कहा आए जानते हैं इस रिपोर्ट में। दिपिका कपकर टीवी की जानी मानी आक्ट्रिस हैं और उनकी फैन फॉलोविंग भी काफी तगडी है। अपने व्लोग से सबको अपनी जिन्दगी से रूबरू करवाने वाली दिपिका के यूट्यूब चैनल दिपिका की दुनिया को पूरे हो गए हैं दो साल। इस मौके पर दिपिका लाइव आई और अपनी यूट्यूब फैमिली का उन्होने और शोएब ने शुक्रिया अदा किया। फिर दिपिका ने सबा का जिक्र किया और कहा कि अगर सबा ना होती तो हमें तो पता भी नहीं था कि किस तरह व्लोगिंग करना है। जिस पर शोएब कहते हैं कि हाँ उसने हमें बहुत मोटिवेट किया और इस प्लाटफॉर्म से हमें प्रूबरू करवाया। फिर दिपिका कहती हैं कि दिपिका की दुनिया का आइडिया सबा का ही था और उसने ही मुझे बताया कि मैं क्या क्या अपने ओडियन्स को कॉंटेंट दे सकती हूँ। वही दीपिका ने हसते हुए कहा कि अभी सवा ये लाइफ देख रही होगी और कहेगी कि आप मुझे हमेशा इंबारस करते हैं वही दीपिका ने अपने फैंस से इस मौकी पढ़े सारी गापशप की और काफी बातें बताई जैसे कि वो जल्द अपना नया प्रोजेक्ट शूट करने वाले हैं और इसलिए वो शिमला भी जाएंगे वही जिस तरह दीपिका और शोयब ने सबा की तारीफे की उससे एक बात को साफ है कि भाभी और ननत के बीच उठ खूब प्यार है और दीपिका सबा को कितना मानती है वो अकसर देखने को मिलता है हाल ही में सबा के लिए दीपिका ने स्पेशल हल्वा और फूल भेजा था जिसके लिए सबा काफी हैपी हो गई थी वही सबा इन दिनों थोड़ी डिप्रेस भी है जब से उन्हें पता चला है कि उन्हें थाइराइड हो गया है वेल हमारी दरफ से दीपिका को उनके यूटियूब चैनल दीपिका के दुनिया के दो साल कम्प्लीट करने पर धेर सारी बधाईया साथ ही सबा को भी थैंक्यू अगर वो ना होती तो दीपिका और शुएब के प्यारे व्लॉग हमें देखने को नहीं मिलते आपका क्या कहना है इस रिपोर्ट पर हमें कॉमेंट्स की जरी जरूर बताएं